गुड मॉनिंग स्टुडेंट्स मैं राजिस वर्मा आज हम लेके आएं आपके लिए रीजनिंग का एक और टोपिक जिसका नाम है डारेक्शन इंड डिस्टेंज डारेक्शन इंड डिस्टेंज तो कलास सबसे पहले बात आती है नंबर ओफ डारेक्शन की कि वह हमारे पास नंबर ओफ डारेक्शन होते कितनी हैं अगर आप किसी से पूछते हो कि आपके पास टोटल नंबर ओफ डारेक्शन है कितनी तो कोई कहता है चार कोई कहता है आठ कोई कुछ कोई कुछ तो कलास से पहले याद रखें कि आपके पास जो टॉटल लॉब्र घरी डारेक्शन होती हो घण जिहां अगर मैं टोटल लॉब्र घरी लिए आपके सामने बात करो कि इस्ट वैस्ट नौर्थ को को एंड्र साव्थ ठीक को लगास इच्ट को हम बोलते हैं पूर वेस्ट हमारे लिए है पस्चिम नोर्थ उत्तर और साउथ हमारे पास है तक्सिन के नाम से कलेर रकलास यहां तक यहां पर देखिए यह जो एक एंगल हमारे पास बना है यह एंगल है 90 डिग्री का और 90 डिग्री के एकोर्डिंग की जो क्वाड्रेंट हमारे पास है ऐसे ऐसे हमारे पास टोटल चार क्वाड्रेंट है 1, 2, 3, 4 इन 4 क्वाड्रेंट में जो टोटल एंगल की रोटेशन आपके पास बनती है वो बनती है 360 डिग्री यहनिके 360 डिग्री इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता भी यदि आप किसी भी एक direction में face करके खड़े होते हो आप चाहिए आपको वहाँ से clockwise move कीजिए या फिर आप वहाँ से anti-clockwise move कीजिए अगर आपको दुबारा से उसी direction में आना है तो आपको maximum कितने degree move करना पड़ेगा 360 degree यह जो first quadrant आपके पास है नूर्थ और इस्ट के बीच का यह जो reason आपके पास आया है य्योंकि यह जो direction हमारे पास आई है वो direction हो जाती है नौर्थ इस्ट कौन चींदर इस्ट कामर से योंन साफ और वेस्ट के बीच की तो डारेक्षन हमारे पास है वो हो जाएगी साफ इस्ट, साफ और वेस्ट के बीच की तो डारेक्षन है वो हमारे पास हो जाएगी साफ वेस्ट, और north और west के बीच की जो direction है class वो हमारे पास हो जाएगी north west clear है अब हमारे पास total number of direction हो गई 8 4 main direction से 4 हमारी sub direction से जो 2 direction हमारे पास बचिया class वो एक इस से उपर की और एक इस के back side की for example जब भी हम लोग कभी graph बनाते थे तो graph में हमारे पास एक x plane होता था और एक y plane होता था इन दोनों से अलग जो third plane हम use करते थे वो हमारे पास था z plane जो हम 3D में use करते थे तो class हम अपने board पर maximum 2D को ही represent कर सकते हैं तो जो एक से उपर की direction है और एक उससे नीचे की दो direction हो और 8 direction ये तो हमारे पास जो total number of direction वनी है वो कितने होती है 10 direction test से related अगर कोई भी question आता है तो हम खुद को हमेशा कहाँ पर मानते हैं गलास center पर कहाँ पर मानते है center पर अगर आपको किसी भी direction में जाना है तो कहाँ से जाईएगा center से कितनी भी distance travel करनी है तो कहाँ से करोगे center से clear है जो rotation हमारे पास है ये होती है class clockwise जिसको हम हिंदी में बोलते हैं दक्षिनावर्थ और जिसका basically meaning होता है turn in right side कि भी आपको right side में मुढ़ना है अगर आप against clock चलते हैं तो ये जो rotation आपके पास आई है इसको हम बोलते हैं class anti clockwise क्या बोलते हैं anti clockwise और इसको हम हिंदी में बोलते हैं क्या बोलते हैं class और इसका meaning होता है turn in left side clear है आपको कोई doubt चलिए अभी जिस तरीके से आप सभी लोग बैठे हैं आप सभी का जो face है वो north की side है कि side है north की side तो आपके right और left दोनों direction ये रहेंगे ठीक है suppose कीजिए आपका face north में ना होकर east में होता है अगर आपका face east में है तो इन दोनों को ही side rotate कर दीजिए तो right नीचे और left उपर और अगर आपका face west में होता है तो इन दोनों को side move कर दीजिए left नीचे और right उपर clear है east और west दोनों ही direction जो है वो एक दूसरे के opposite है east और west दोनों ही direction जो है वो एक दूसरे के opposite है तो इनके सामने जो वैक्ती बैठे हैं उनके right और left भी क्या होगे एक दूसरे के opposite for example अगर मैं compare करूँ आप लोगों में और मुझ में आपका face है north की और मेरा face है south की और जब आप check करेंगे आपका right hand की side है east में बट मेरा right hand west में आप लोगा left hand की side है west में बट मेरा east में तो यनि कि जब भी कोई भी दो वैक्ती अगर एक दूसरे के आमने सामने बैठे हैं तो उनके right और left भी क्या हो जाएंगे class opposite हो जाएंगे तो same अगर north के right और left ये हैं तो south के right और left इसके opposite यहां तक कोई doubt चलिए direction and distance का सबसे important point क्या कहता है अगर आप लोग 4 बार 4 times same direction में turn करते हैं turns in same side तो आप लोग उसी स्थान पर पहुंच जाओगे जहां से आपने चलना शुरू किया था इसके अंदर तो distance आपको बताई जाती है class वो एक ही बार बताई जाएगी और वो distance हमेशा fix होती है वो distance कभी change नहीं होती clear है चलिए देखते है जो direction map हमारे पास है east west north and south clear है मैं कहता हूँ अनिल north side में 10 km गया अनिल north side में 10 km गया तो class जब भी direction या distance का कोशन आजाए तो हम खुद उगों इसा कहाँ पर बानते है center पर अब हमको जितनी भी distance ट्रेवल करनी है तो कहां से करेंगे center से उसने आपको बताया भी अनिल north side में 10 km गया तो ठीक है भी यहां से यहां तक की तो distance है हम लोग माल लेते हैं 10 है कहता है वहां से चार बार right side में मुड़ा कितनी बार चार बार right side में मुड़ा बताईए वह किस दिशा में हैं तो चली देखता है और वह distance में से क्या रहती है fix रहती है उसने आपको बताया है कितने km गया 10 km यानिकि अब वह बात जहां पर भी मुड़ेगा वह distance कितनी रहेगी 10 रहेगी तो first time right 10 second time right 10 third time right 10 और फिर से 10 तो वह कहां पर पहुंचा गलास उसी स्थान पर जहां से उसने चलना सुरू किया था clear है तो अब हमारे पास उस question का answer क्या आया कि वह वेक्तिक किस दिशा में है नौर्थ में है यहां तक कोई समस्या शोर चलिए अभी हम इस से आगे करते हैं चलिए कलास अभी आपने पढ़ा था कि जब आपके पास कोई भी डिस्टेंस फिक्स रहती है जब भी आपको डारेक्शन के अंदर यह बताना है कि आप है किस दिशा में तो कलास याद रहे उस दौरान हमार पास होती है वो कौन कौन कोई सिसी होती इन में से पहली कंडिशन हमारे पास होती है अगίνस मरी कंडिशन कैसे कंडिशन होती है रूकी हुए आज़कर और अगर आपके पास side plus distance ये दो मही चीज़े गीवन है तो आपके पास number of direction भी कितने हो जाएंगी दो हो जाएंगी किस तरीके से east west north और south मैं कहता हूँ राम east side में 5 km जाता है तो चलिए center से शुरू करते हैं यहां से यहां तक की दो distance है वो हो गई 5 वहां से वह left side में मुड़ा किस side में class left side में मुड़ा और 12 km गया तो ठीक है यहां से left side में मुड़े और 12 km गयी जब आपके पास एक fixed distance थी कि वह 12 km गया है तो class 12 km जाकर आप लोग रुख जाओगे और जहां पर भी आप रुख जाते हो खड़े होते हो कहने मतलब भी जब भी आप किसी भी एक point पर fix हो जाओ तो आप हमेशा ही दो direction के बीच में होते हो और इस time पर राम जो है वो किन दो direction के बीच में है नोर्थ और इस्ट के बीच में तो यहनि कि यह जो direction हमारे पास आई है राम की वो कौन सी आई है नोर्थ इस्ट बट यहां से एक second question और भी बनता है first question तो आपके पास था राम किस दिशा में है तो ठीक है राम नोर्थ इस्ट में है बट direction से related एक question और भी बनता है कि राम का face किस दिशा में है तो कलास राम का face किस दिशा में है अगर हम इसकी बात करें तो राम का जो face है नोर्थ साइड में है यहां था कोई doubt clear है चलिए इसके बाद की जो second condition हमारे पास थी वो है running condition तो चलिए अब हम running condition के बारे में बात करते है अभी कलास आपने पढ़ा था stationary condition के बारे में तो अभी हम बात करेंगे running condition के बारे में जो इसकी second type थी running condition running condition में मतलब क्या हो दा है कलास चलते हुए और जब आप चल रहे होते हो तो आपके पास distance नहीं होती सिर्फ और सिर्फ direction होती अभी आपको जाना किस side और जब आपके पास सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ दी हो side तो आपके पास number of direction भी रहती है एक और अगर कोई आपसे ये पूछ ले कि वो एक side की direction कौन सी होगी तो कलाश simple सी बात है वो direction रहेगी towards your face जिस भी side आपका face होगा आप उसी direction में होंगे और कुछ नहीं मैं कहता हूँ अनिल इस side में face करके खड़ा है कुछ दूर चलने के बाद कलाश इस line पर ध्यान दीजिए मैंने क्या बोला है कुछ दूर चलने के बाद क्या मैंने आपको कोई distance बताई नहीं सिर्फ क्या बोला कुछ दूर चलने के बाद अब कराश कुछ दूर तो हमारे according कुछ भी हो सकता है मान लीजिए इस सारी distance हो है हमारे लिए कुछ दूर है वो कहता भी कुछ दूर चलने के बाद वह left side में मुड़ा और चलना सुरू कर दिया ठीक है भी हम लोग मान लेते हैं वह left side में यहां से मुड़ा और चलना सुरू कर दिया और अभी वो चल ही रहा है और जब आप चल रहे होते हो तो आपका direction भी कितनी होती है एक और वो direction कौन से होती है जिस तरफ आपका face होता है तो अभी अनील का जो face है वो किस direction में है नौर्थ में और अनील खुद भी किस direction में होगा नौर्थ में तो उसका face भी और उसकी खुद की direction दोनों का अंसुर क्या रहेगा नौर्थ रहेगा उसके बारे बात करते हैं अगर आप इन चार में लाइनों में से अगर आप उन चार में लाइनों में से किसी भी एक लाइन पर पहुंच जाते हो तो आप उसी direction में होंगे जिस point पर आप है सुपोज कीजी आप कहीं से भी आए doesn't matter आप इस point पर पहुंचे तो आप किस direction में है इस्ट में यहाँ पर पहुंचे तो north में यहाँ पर west में और यहाँ पर south में हाँ बट आपके face तो change हो सकते हैं तो चली देखते हैं सुपोज कीजी आप उपर से कहीं से आए और इस point पर पहुंचे तो सबसे पहला question तो same है कि आप किस direction में है तो answer भी same है आप तो east में है बट आपका face south में सुपोज कीजी आप यहाँ से कहीं से आए और इस point पर पहुंचे तो आप किस direction में है आप south में है बट आपका face west में है आप नीचे से कहीं से आए, इस point पर पहुंचे, तो आप किस direction में है class? West में, बट आपका face? North में, और अगर आप इस side से कहीं से आए, और इस point पर पहुंचे, तो आप किस direction में है? North में, बट आपका face? East में, clear है यहां तक? कोई doubt? चलिए, तो यह था हमारे पास direction के लिए, बट हमारे topic का नाम है class, direction and distance, तो जब भी हमको direction के बारे में बात करनी थी, तो हमारे पास condition थी, वो stationary condition भी हो सकती है, running condition भी हो सकती है, हो सकता, आप इन में से किसी भी main line पर आ जाए, बट, जब भी हमको direction के अंदर distance बतानी हो, क्या बतानी हो? distance बतानी हो, तो हमारे पास right angle triangle का होना ज़रूरी है, क्योंकि उसके बिना हम कभी भी distance नहीं बता पाएंगे, तो क्लास, अभी तक हम लोगोंने बात की तिर डारेक्शन के बारे में, अब हम बात करेंगे distance के बारे में, तो क्लास, जब भी आपको direction के अंदर distance बतानी हो, तो मैंने आपको बताया था, हमारे पास right angle triangle का होना ज़रूरी है, तो चलिए, उसी right angle triangle के बारे में हम बात करते हैं, ये हमारे पास एक right angle triangle है, क्लियर है, right angle triangle में ये angle जो हमारे पास 90 degree का है, इसके सामने वाली side कहलाती है, hypotenuse, क्या कहलाती है, hypotenuse, और hypotenuse को हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, कर्ण, और इसको represent किस से करते हैं, edge से, 90 degree का angle, जिस side पर बना होता है, उसको बोलते हैं base, यानिके आधार, और इसको represent करते हैं class B से, 90 degree का angle, जिस side के साथ बना होता है, उसको बोला जाता है perpendicular, और यानिके lump, और इसको represent करते हैं class B से, according to pythagoras theorem, हम लोगों ने क्या पढ़ा हैं, कि वही, edge square, equal to, B square plus, P square, और यह जो edge square हैं, इसको बोला जाता है, shortest distance, यानिके, यह हमारी, नियूंतम दूरी, ठीक है, but, according to SSC और bank, इसका एक नया नाम और भी होता है, और उसको हम बोलते हैं, crow flight height, क्या बोलते हैं, crow flight height, crow flight height, clear है, but, अगर मैं एक simple सी बात करूँ, तो यहाँ पर वो हमको value बता रहा है, h square की, किसकी value उता रहा है, h square की, but, हमको value चाहिए, किसकी, h की, तो क्या करेंगे, दोनों तरफ squaring कर देंगे, और दोनों तरफ squaring करने से क्या हो जाएगा, h equal to root of b square plus p square, clear है, बट यह कोई जरूरी तो नहीं, कि वो आपसे हर बार h की value पूछे, वो हमसे base की value भी पूछ सकता है, और base की value क्या हो जाएगी, root of h square minus p square, और अगर वो हमसे perpendicular के लिए value पूछता है, तो यहाँ से भी p की value क्या हो जाएगी, root of h square minus b square, some time it happens, कि बच्चा confused हो जाता है, कि सब यहाँ पर थो हम लोग plus कर रहे थे, बट यहाँ पर हमारे पास values minus i तो कैसे आई, अगर हम इसी चीज़ को solve करें, जब तक हमको h की value बतानी थी, यह दोनों values plus में थी, अगर हमको इसमें से कोई भी एक value बतानी है, तो second value जब equal to के symbol से इस side आएगी, तो वो अपने symbol को change कर देती है, यानि कि जब हमको b की value बतानी थी, तो p square यहाँ पर जो plus का था, वो इस side आगर क्या हो जाएगा, minus का, और जब हमको p की value बतानी थी, तो जो b square यहाँ पर पर परस का था, वो इस side आगर क्या हो जाएगा, minus का, तो याद रहे, direction के अंदर, जब भी हमको distance बतानी हो, तो हमारे पास right angle triangle का होना बहुत ज़रूरी है, इसके बिना हम कभी भी distance नहीं बता पाएंगे, और अगर यह right angle triangle हमारे पास नहीं है, तो हम इसको मान लेंगे, यहने की assume कर लेंगे, तो सलीके रहास अभी हम बात कर लेते हैं, direction इंडिश्टेंस के बारे में, direction के बारे में आप ने पढ़ा, distance के बारे में आप ने पढ़ा, अभी इसका तो last concept हमारे पास है, हम बात करते हैं सैडो के बारे में क्लास अभी हम बात करते हैं सैडो के बारे में सैडो Direction and distance का last step सैडो यानिके पर्चाई सैडो हमेशा light के opposite बनती और source of light हम मानते हैं sun को अगर मैं बात करूं morning time की तो क्लास as we all know morning time में sun कहा होता है sun होता है east में तो shadow कहां पर बनेगी उसके opposite यानिके west में तो यानिके morning में shadow बनती है west में और evening में जो हमारे पास sun की position होती है evening में sun होता है west में तो हमारे पास shadow बनेगी east में clear है इन दोनों से अलग अगर कोई भी rainy day है या कोई तुफान आया है, स्टोर्म या फिर एग्जेक्ट नून टाइम जब सन ठीक आपके सर के उपर होता है तो उस दोरान कोई सेडो नहीं बनती तो अभी तक हम लोगोंने डारेक्शन इन डिस्टेंस के कम्पलीट बेसिक के बारे में पढ़ा कि टोटल नंबर और डारेक्शन कितनी होती है, 10 क्लियर है, हमारे यूज की होती है, 8 बट जो हमारे पास टोटल नंबर और में डारेक्शन होती है, वो होती है, 4 क्लियर है, इस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, और साउथ चार इनकी सब डारेक्शन होती है और दो directions होगी हम 3D में use करते हैं एक उससे उपर की और एक उसके नीचे की उसके बाद हम लोगों ने बात की थी distance के बारे में distance right angle triangle के without नहीं बताई जा सकती तो जब भी आप direction कोई भी question करो और अगर उसके अंदर हमें distance बतानी हो तो distance के लिए right angle triangle हमको ज़रूरी चाहिए और अगर वो नहीं है तो उसको assume कर लिया जाएगा और पायख और सोनम की help से हम अमारे hypotenuse की value भी बता सकते हैं base की value भी बता सकते हैं और perpendicular की value भी बता सकते हैं उसके बाद shadow shadow innocence परसाई के बारे में अभी आपने पढ़ा आईए तो चलिए के लास अपनी next वीडियो में हम लोग बात करेंगे direction and distance के questions के साथ तब तक के लिए सबाखेर सुबरातरी